Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ कुछ किचन टिप्स शेयर करने वाली हूँ, जो किचन में हमारी मदद तो करेंगी ही, साथ ही हमारा समय भी बचाएंगी। तो उम्मीद करती हूँ आज की टिप्स भी आपके लिए यूज़फुल रहें, आपको पसंद आए। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। फर्स्ट टिप में मैं आपके साथ एक सिंपल सी आंवले की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि है आंवले की चटनी। इसको हम रोस्ट करके रेडी करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने आंवले, दो बड़ी मिर्चें और लहसुन को इस तरह से रोस्ट करने रख दिया है और इनको अच्छे से बर्न होने तक हम कुक करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले लहसुन मैंने रेडी कर दी है, उनको मैंने निकाल दिया है। उसके बाद आंवले और इसी के साथ मैंने मिर्चें भी इस तरह से रेडी कर ली हैं। अब एक ग्राइंडिंग जार में हम लेंगे खूब सारा धनिया, उसमें लहसुन ले लेंगे, मिर्चें ले लेंगे। इनको मैंने थोड़ा सा स्क्रब कर लिया था पहले इस तरह से। अब देखिए ये जो ऊपर से कार्बन इसके ऊपर आ जाता है वो हमने हटा दिया है और इसके बाद इसको वॉश करके फिर मैंने आंवले भी इसमें कट करके ऐड कर दिए हैं। इस तरह से ये रोस्टेड आंवले की जो चटनी होती है वो रॉ आंवले की चटनी से काफ़ी डिफरेंट होती है और काफ़ी अलग टेस्ट आता है। तो आप भी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। इसमें मैंने एक चम्मच डाल दिया है जीरा, साथ ही इसमें मैं डाल रही हूँ जो बारीक वाली सेव होती है वो डाल रही हूँ। आप कोई भी बची हुई नमकीन भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। साथ ही मैंने नमक ऐड कर दिया है और इसको सबसे पहले हम ड्राई ग्राइंड करेंगे पल्स मोड में, ताकि सारी चीज़ें एक सार हो जाएं, क्योंकि डिफरेंट टेक्सचर की होती हैं। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो फिर पानी भी आप थोड़ा-थोड़ा करके ऐड कीजिएगा, जितना रनी या थिक आपको चटनी चाहिए उस हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। बट पहले आप उसको ड्राई पीसिएगा तो ज़्यादा अच्छी चटनी का टेक्सचर आता है। तो बस इस तरह से हमारी ये चटनी पिसकर रेडी है और काफ़ी अच्छा इसका एरोमा आ रहा है, क्योंकि इसको हमने बहुत अच्छे से भुना हुआ है और इसको आप काफ़ी लंबे टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और फिर मेरे साथ फीडबैक शेयर कीजिएगा। इस चटनी के साथ खाने का जायका डबल हो जाता है। नेक्स्ट टिप मेरी है गार्लिक को किस तरह से हम खूब सारी क्वांटिटी में बहुत जल्दी पील कर सकती हैं, स्पेशली विंटर में जब हम साग बनाते हैं या बहुत सारी जो भी दालें बनती हैं उनमें भी लहसुन का काफ़ी अच्छा यूज़ होता है। तो यहाँ पर एक बहुत ही सिंपल सी टिप आपके साथ शेयर करूँगी, जिससे कितना भी लहसुन आपके पास हो आप मिनटों में उसे छील सकते हैं, साथ ही चॉप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो गार्लिक हमारे पास है उसको हम पहले इस तरह से खोल लेंगे, यानी कि इसकी सारी जो कलियाँ हैं उनको अलग-अलग कर लेंगे इस तरह से। और ये जो लहसुन है वो थोड़ा सा ड्राई रहे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, तो मॉइस्चर नहीं होना चाहिए उसमें। अगर आपको लगता है कि हल्का मॉइस्चर है तो एक दिन आप उसको हल्का सा धूप में भी रख सकते हैं थोड़ी देर के लिए। इसके बाद मैंने सारे जो कलियां हैं उनको ले लिया है चॉपर में। तो ये मैनुअल चॉपर में मैंने इसको ले लिया है और यहाँ पर छिलके के साथ ही लिया हुआ है और इस तरह से हम इसको चॉप कर लेंगे। तो यहाँ पर आप बहुत पतला मत कीजिएगा, थोड़ा मोटा ही चॉप कीजिएगा ताकि बस इसके छिलके इस तरह से कट जाएं और ये अलग-अलग हो जाएं। अब इन सारे छिलकों को हम डालेंगे एक बोल में, बट उससे पहले बोल में मैं डाल रही हूँ एकदम बॉइलिंग वाटर। इससे क्या होगा कि इसमें जो छिलके हैं वो काफ़ी सॉफ्ट हो जाएँगे। वैसे तो जो कलियाँ हमने अलग अलग की थी उनको भी आप डायरेक्टली पानी में भिगो दें तो उसका छिलका निकालना भी काफ़ी ईजी रहता है। बट इस मेथड से होता क्या है कि इसमें ये चॉप भी हो जाती हैं तो बहुत ही ईजिली जहाँ से कट लगा है वहाँ से छिलका बहुत आराम से निकल जाता है। और कुछ तो इसमें पानी में अब खुद ब खुद ही आप देख सकते हैं नीचे तैर रहा है और कुछ सेटल हो गया है बॉटम में, तो इस तरह से काफ़ी हद तक के छिलके निकालना ईजी हो जाता है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं और आपको जो लहसुन मिलेगी वो काफ़ी हद तक चॉप्ड भी मिलेगी। मैं बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करती हूँ, पर आप इसको और बारीक भी कर कर इसको इस तरह से छिलके इसके निकाल सकते हैं। उस केस में छिलके एकदम आपके सेटल हो जाएंगे बॉटम में। तो यहाँ पर मैंने बहुत देर इसको छोड़ा नहीं है, जैसे आपने देखा कि पानी में मैंने डाला है और डायरेक्टली मैं ये छिलके निकाल रही हूँ इसके। तो इस तरह से आप कर सकते हैं या इसको थोड़ी देर छोड़ दें और उसके बाद आप ये छिलके निकालें। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं बॉटम में काफ़ी सारे छिलके इस तरह से बैठ गए हैं। थोड़े बहुत अगर हैं लहसुन के बाहर तो उनको भी निकालना काफ़ी ईजी है। तो इस तरह से आप भी कर सकते हैं। तो काफ़ी सारी लहसुन इस तरह से छिल जाती है और फिर इनको आप स्टोर कर सकते हैं या इनको पहले आप ड्राई कर लें किसी कपड़े के साथ में। अगर आपने ज़्यादा क्वांटिटी में की है फिर उसे ड्राई करके फिर आप किसी बर्तन में स्टोर करके काफ़ी लंबे टाइम तक यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये टिप आपके काफ़ी ज़्यादा काम आने वाली है और सर्दियों के दिन है तो गर्म पानी के साथ काम करने में काफ़ी अच्छा लगता है, अदरवाइज़ लहसुन को छिलने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। यहाँ पे काफ़ी टाइम हमारा बचता है। यहाँ पर देखिए बहुत सारा छिलका तो इसके बॉटम में ही इस तरह सेटल हो जाता है। आप इसको पंद्रह मिनट के लिए छोड़कर भी इस तरह से छिलके अलग कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मोटी मिर्चों की एक बहुत ही अमेजिंग रेसिपी। मैं इन्हें मोटी मिर्चों के साथ बनाती हूँ। अगर आप तीखा खाते हैं तो आप ये बारीक वाली जो मिर्चें आती हैं लंबी लंबी आजकल, उनके साथ भी इन्हें बना सकते हैं। तो मैंने ये मिर्चें इसलिए ली हैं क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा तीखा नहीं खाती हूँ, बट मुझे मिर्चों का शौक़ है तो मैं इस तरह से इन मिर्चों से ये टिपोरे बनाऊँगी। ये एक राजस्थानी रेसिपी है जो कि आप बनाकर रख सकते हैं और लंच में या ब्रेकफास्ट में या फिर डिनर में आप इसको as a side dish serve कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा इसका टेस्ट रहता है और खाने के टेस्ट को ये काफ़ी अमेजिंग कर देती है। तो यहाँ पर ये मिर्चें मैं इस तरह से कट कर रही हूँ। इसमें जो बीज होते हैं वो भी थोड़ा सा इसमें से झड़ जाते हैं, अलग हो जाते हैं, तो जो तीखापन है वो और भी कम हो जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक पैन हीटअप करेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे मस्टर्ड ऑयल। टिपोरों को आप मस्टर्ड ऑयल में ही बनाएं तभी इसका टेस्ट अमेजिंग आता है। तो यहाँ पर आप एक या दो चम्मच ऑयल इसमें ऐड कर दें। उसके बाद हम कुछ मसाले लेंगे कटोरी में। यहाँ पर मैंने सौंफ लिया है, सौंफ का पाउडर तीन चम्मच, छोटी चम्मच है तो इसी से नाप रही हूँ। और सेम चम्मच से मैंने एक चम्मच डाला है रेड चिली पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और उसके साथ एक चम्मच चाट मसाला और इसके साथ मैंने इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाला है और एक चम्मच मैंने नमक डाला है, हाफ़ चम्मच मैंने इसमें काला नमक ऐड किया है। तो इस तरह से ये हमारा मसाला रेडी हो गया है, इसको हम साइड रख देंगे। अभी तेल हमारा गर्म हो गया है तो उसमें मैंने थोड़ा सा जीरा डाला है, थोड़ी सी राई और थोड़ी सी अजवाइन। इसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके मिर्चें ऐड कर देंगे और मिर्चों को थोड़ा सा झाड़ लेंगे हम ताकि इसके जो एक्स्ट्रा बीज हैं वो निकल जाएँ, उससे थोड़ा सा कम तीखा ये हो जाता है। तो बस इस तरह से ये मिर्चें हमने तेल में ऐड कर दी हैं। उसके बाद जो मसाला हमने बनाया है उसको अच्छे से सारी मिर्चों के ऊपर इस तरह से छिड़क देंगे ताकि जो मिर्चों के होल हैं उसमें सारा मसाला अच्छे से चला जाए। इन मिर्चों को बनाते हुए आप ध्यान रखें कि मिर्चों को आपने ओवर कुक नहीं करना है, जस्ट यहाँ पे हमें मसाले को कुक करना है। मिर्चें हमारी हल्की सी रॉ रहें तभी अच्छी लगती हैं। तो इस तरह से मसाले से हम अच्छे से मिर्चों को कोट कर लेंगे और इनमें काफ़ी मॉइस्चर रहता है तो कुछ भी एक्स्ट्रा इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है। इसको बस एक बार मिक्स कर दें और फिर हल्की आंच पे आप इसको छोड़ दें लिड लगाकर। थोड़ी ही देर में आप देखेंगे ये मिर्चें काफ़ी हद तक कुक हो चुकी हैं और मसाला आप देखिए तेल छोड़ना शुरू हो गया है, यानी कि मसाला हमारा कुक हो चुका है। तो अब हम कर देंगे गैस को बंद। इसमें अब मैं डाल रही हूँ एक चम्मच विनेगर। अगर आप विनेगर पसंद नहीं करते हैं तो आप एक चम्मच अमचूर पाउडर भी मसाले के साथ मिक्स करके इसमें ऐड कर सकते हैं। इस तरह से हमारे ये राजस्थानी टिपोरों की रेसिपी रेडी है। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी? आज की जितनी भी रेसिपी है वो अगर आप ट्राई करते हैं तो ट्राई करने के बाद मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें ताकि मुझे पता चले कि आपको ये रेसिपीज़ कैसी लगी। तो बस आज के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching.